नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज़ 15। मैं हूं आपके साथ काजल चौधरी। आज के युग में पानी बिजली के बिना जीवन यापन का सोचना भी संभव नहीं है। तो सोचिए आपको वाकई इनके बिना अपना जीवन गुजारना पड़े तो क्या होगा। लेकिन नोएडा के हिंडन नदी पुस्ता के लोग कुछ ऐसे ही जिंदगी जीने को मजबूर है। खबर है नोएडा के हिंडन नदी पुस्ता के साथ साथ बसी कॉलोनी में रह रहे लोगों की, जो आज भी कई सालों से अंधेरे में अपनी जिंदगी काट रहे हैं। लेकिन अब संघर्ष की राह पकड़ते हुए अपने हक की आवाज उठाने के लिए वहां के लोगों ने सरकार के प्रति आक्रोश जताया है। और बीते दिन विद्युत अधिशासी अभियंता कार्यकाल सेक्टर 25 पर बिजली कनेक्शन दिए जाने की मांग को लेकर राष्ट्रीय शहरी ग्रामीण विकास समिति ने जमकर धरना प्रदर्शन किया। बता दें, नोएडा के हिंडन नदी के पुस्ते पर भूमाफियों ने कॉलोनियों में से बिजली तो काट दी, लेकिन यहाँ रह रहे आम लोगों को बुनियादी सुविधाएं भी नसीब नहीं हो रही। इसी को देखते हुए गुस्साए लोगों ने जमकर धरना दिया। इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को संबोधित ज्ञापन अधिशासी अभियंता श्री शिवम तिवारी को सौंपा गया। ज्ञापन में हिंडन नदी पुस्ता के साथ साथ बसी दर्जनों कॉलोनियों में जल्द से जल्द बिजली कनेक्शन दिए जाने की मांग उठी है। प्रदर्शन को संबोधित करते हुए श्रमिक नेता व समिति का संयोजक गंगेश्वर दत्त शर्मा ने कहा कि हिंडन नदी पुस्ता के साथ साथ कनावनी से लेकर कुलेसरा तक दर्जनों कॉलोनियां बसी हुई हैं, जिसमें लाखों की आबादी निवास करती है, जिन्होंने सरकार के तहसील रजिस्टर कार्यालय से जमीनों की रजिस्ट्री कराकर दाखिल खारिज कराकर अपने आवास बनाए हुए हैं। उन्होंने कहा कि बिजली एक सामाजिक जरूरत है और सरकार की जिम्मेदारी है कि वह इस जरूरत को पूरा करे। यदि सरकार और बिजली विभाग द्वारा इस जरूरत को पूरा नहीं किया जाएगा तो आने वाले समय में फिर बड़ा आंदोलन इस मुद्दे को लेकर किया जाएगा। साथ ही इन्होंने ये भी कहा कि सभी एकजुट होकर संघर्ष को तेज करने की अपील करें। बता दें, कई बस्तियां, कॉलोनियां ऐसी हैं जहां बिल्कुल भी बिजली नहीं है। बिजली के अभाव में लोग बदहाली की जिंदगी जीने को मजबूर हैं। इस आधुनिक युग में एशिया के सबसे बड़े औद्योगिक शहर में लोग बिजली के अभाव में दिया लोग मोमबत्ती के सहारे अपना जीवन यापन कर रहे हैं। लोग लंबे समय से बिजली दिए जाने की मांग करते आ रहे हैं। इस मांग को लेकर कई बड़े-बड़े आंदोलन भी किए गए। सरकार, बिजली विभाग, जिला प्रशासन के बार-बार आश्वासन दिए जाने के बाद भी अंधेरे में अपना जीवन काट रहे लोगों को इस समस्या का समाधान अभी तक नहीं मिल पाया है। और ये नोएडा जैसे शहर के लिए किसी अभिशाप से कम भी नहीं है। इसलिए लोगों ने संघर्ष का रास्ता तय करा और निर्णय लिया कि बड़ी संख्या में 20 दिसंबर को बिजली घर पर प्रदर्शन करा। इस पर समिति के अध्यक्ष हरगोविंद सिंह, महासचिव हीरालाल पाल गोपी ने बताया कि सरकार, अधिकारियों, सांसद व विधायक और बिजली मंत्री द्वारा बार-बार आश्वासन दिए जाने के बाद भी सरकार लोगों को बिजली देने में नाकाम रही है। ये लोगों के साथ अन्याय है और धोखा है, जिसे कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
और हम बड़ा जन आंदोलन इस मुद्दे को लेकर फिर करेंगे। प्रदर्शन को समिति के वरिष्ठ पदाधिकारियों रामजी यादव, राजेश दुबे, ज्योति गुप्ता, राजेश राठौर, धर्मवीर सोलंकी, मेघवाल तरफदार, ब्रिज बिहारी पर्वत, बलराम यादव, राजेश यादव, दयाशंकर पांडे, श्यामनंद झा, सिद्धार्थ पांडे आदि ने बिजली विभाग और सरकार की कड़ी निंदा करते हुए कहा कि एक तरफ केंद्र और प्रदेश सरकार हर नागरिक को बिजली देने का दावा करती नजर आती है, तो वहीं बार-बार मांग करने के बाद भी नोएडा जैसे औद्योगिक शहर में लाखों लोग बिजली की सुविधा से वंचित हैं और इस सरकार की कटनी और करनी में अंतर स्पष्ट रूप से दर्शाता है। इस खास खबर में इतना ही। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे द न्यूज़ 15। धन्यवाद।